नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 22 नवंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में 75 प्रतिशत आरक्षण की मंजूरी मिलने के बाद सीएम नीतीश ने अधिकारियों को दिया निर्देश। सब्जियों की खेती करने के लिए आवेदन कर सरकार से पाएं अनुदान। आज होगी Bihar cabinet की बैठक। Train में दिए जाने वाले खाने को लेकर नई नीति लागू। विश्व कप 2023 ने तोड़े पिछले सारे रिकॉर्ड्स। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Delhi subordinate service selection board में आठ रिक्त पदों पर निकली भर्ती। Delhi subordinate service selection board यानी कि डीएसएसएसबी की ओर से कुल आठ पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह डीएसएसएसबी की official website D S S S B dot Delhi dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 20 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों को मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से पदानुसार दसवीं एवं बारहवीं के साथ जनरल नर्सिंग में डिप्लोमा, बारहवीं के साथ संबंधित क्षेत्र में डिप्लोमा, सर्टिफिकेट संबंधित स्ट्रीम से ग्रेजुएशन डिग्री, इंजीनियरिंग में डिप्लोमा आदि किया होना चाहिए। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी की गई अधिसूचना को जरूर देख लें। Bihar में 75 प्रतिशत आरक्षण की मंजूरी मिलने के बाद सीएम नीतीश ने अधिकारियों को दिया निर्देश। Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा नई आरक्षण नीति पर मुहर लगाकर विधेयक सरकार को वापस भेज दिया गया है। बता दें कि Bihar में आरक्षण का दायरा 60 प्रतिशत से बढ़कर 75 प्रतिशत कर दिया गया है। ऐसे में अब ईबीसी का आरक्षण 18 प्रतिशत से बढ़कर 25 प्रतिशत हो गया, तो वहीं इसके अलावा बीसी का आरक्षण 12 प्रतिशत से बढ़कर 18 प्रतिशत, एससी का आरक्षण 16 प्रतिशत से बढ़कर 20 प्रतिशत और एसटी के लिए आरक्षण 1 प्रतिशत से बढ़कर 2 प्रतिशत हो गया है। बता दें कि इस नीतीश सरकार के द्वारा पहले ही Bihar cabinet में मंजूरी दे दी गई थी। वहीं अब जब राज्यपाल की ओर से इस जुड़े प्रस्ताव पर मुहर लगा दिया गया है तो बहुत जल्दी सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से भी गजट प्रकाशन कर दिया जाएगा, जिसके बाद यह लागू हो जाएगा। Bihar के नीतीश कुमार की सरकार ने इसको लेकर गजट प्रकाशित कर दिया है। बता दें कि इसको लेकर बीते दिन सीएम नीतीश के द्वारा राज्य के सभी सरकारी विभागों में आरक्षण अधिनियम 2023 के प्रावधानों को लागू करने के लिए उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की गई और अधिनियम के प्रावधानों को पूर्णतः लागू करने का दिशा निर्देश दिया गया। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे ककोलत जलप्रपात के बारे में। ककोलत जलप्रपात भारत के Bihar राज्य के nawada जिले में स्थित एक जलप्रपात है। ऐतिहासिक और पौराणिक संदर्भों से युक्त ककोलत एक बहुत ही खूबसूरत पहाड़ी के निकट बसा हुआ एक झरना है। यह जिस पहाड़ी पर बसा है उस पहाड़ी का नाम भी ककोलत है। ककोलत क्षेत्र खूबसूरत दृश्यों से भरा हुआ है, लेकिन इन खूबसूरत दृश्यों में भी सबसे चमकता सितारा यहाँ स्थित ठंडे पानी का झरना है। इस झरने के नीचे पानी का एक विशाल जलाशय है। ककोलत में एक जलप्रपात है। इस जलप्रपात की ऊंचाई एक फूट है। ठंडे पानी का यह झरना Bihar का एक प्रसिद्ध झरना है। गर्मी के मौसम में देश के विभिन्न भागों से लोग पिकनिक मनाने यहाँ आते हैं। इस झरने में 150 से 160 फीट की ऊंचाई से पानी गिरता है। इस झरने के चारों तरफ जंगल है। यहाँ का दृश्य अद्भुत आकर्षण उत्पन्न करता है। यह दृश्य आंखों को ठंडक प्रदान करता है। बड़ी संख्या में दूर दूर से लोग इस झरने में स्नान करने के लिए आते हैं। वैशाखी और चैत्र संक्रांति के अवसर पर विसुआ मेले का आयोजन किया जाता है। इस मेला को ककोलत आने का औपचारिक शुरुआत भी माना जाता है, क्योंकि यह गर्मी के शुरुआत में मनाया जाता है। प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख नजदीक। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना एवं मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के लिए आवेदन मांगे जा रहे हैं। ऐसे में अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आईपीआरडी के द्वारा शेयर किए गए जानकारी के अनुसार शैक्षणिक वर्ष 2023-24 हेतु पीएमएस पोर्टल www.pmsonline.bih.nic.in एवं मोबाइल ऐप के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करने का अंतिम अवसर प्रदान किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत 15 नवंबर 2023 से शुरू हुई थी। वहीं इसकी अंतिम तारीख 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि ऑनलाइन आवेदन करने से संबंधित सभी दिशा निर्देश पीएमएस पोर्टल पर उपलब्ध है। Chhath के बाद यात्रियों की सुविधा के लिए 34 Special train का परिचालन। लोक आस्था का महापर्व Chhath खत्म हो चुका है। ऐसे में अब वापस जाने वाले यात्रियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से 34 स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसकी जानकारी मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। बता दें कि जिन 34 स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा उनमें गाड़ी संख्या शून्य तीन छह तीन पाँच गया आनंद विहार टर्मिनल एक्सप्रेस, शून्य दो आठ तीन एक Dhanbad Bhubaneswar express special train, शून्य तीन दो दो सात Ara Anand Vihar special train, शून्य एक चार एक शून्य Danapur Lokmanya Tilak terminus special train, शून्य एक चार दो दो दानापुर पुणे Special train, शून्य एक छः छः दो दानापुर रानी कमलापति Special train, शून्य तीन दो चार पाँच Danapur S M V T Bengaluru special train, शून्य छः पाँच एक शून्य Danapur K S R Bengaluru special train, शून्य दो दो चार पाँच patna नई Delhi Special train, शून्य दो दो चार नौ patna नई Delhi Special train, शून्य दो तीन शून्य चार patna हावड़ा Special train, शून्य दो तीन पाँच तीन Patna Anand Vihar terminal special train, शून्य तीन एक तीन चार Patna कोलकाता Special train, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच तीन Patna सिकंदराबाद Special train समेत कई ट्रेनों के नाम शामिल हैं।
शिक्षा विभाग ने जारी किया 19 DEO को show cause notice. स्कूल में दी गई राशि का खर्च नहीं करने के आरोप में Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश पर भागलपुर, बांका, jamui, दरभंगा, samastipur, बेगूसराय, kaimur, kishanganj, गोपालगंज, madhepura, patna, sitamarhi, siwan और vaishali समेत कुल 19 जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी को show cause notice जारी किया गया है और साथ ही इनके लिए इको क्लब गठित करने का भी बात कहा गया है। बता दें कि इन लोगों को विद्यालय के रंग रोगन, स्वच्छता, टीएलएम, ब्लैक बोर्ड, वीएसएस के द्वारा छात्र व विद्यालय हित में आवश्यक सामग्रियों की खरीदारी करने को लेकर 2023-24 में कुल मिलाकर 27.7 करोड़ रुपए खर्च करने को दिए गए थे, जिसमें से इनके द्वारा केवल 6.63 करोड़ रुपए ही खर्च किए गए। इसी को लेकर विभाग की ओर से इन्हें कारण बताओ नोटिस जारी कर जल्द जवाब मांगा गया है। आपको बता दें कि विभिन्न विकास मदों की राशि में खर्च करने में तेजी लाने का निर्देश प्रधानाध्यापकों को दिया गया है। दुर्लभ जानवरों का घर बना Bihar का यह जंगल। करीब 900 स्क्वायर किलोमीटर में फैले Bihar के इकलौते tiger reserve Valmiki tiger reserve में कई प्रकार की प्रजातियां मौजूद है, जिसमें पेड़ पौधों की 90 प्रजातियां, बाघों के अलावा जंगली जानवरों की 60 प्रजातियां, पक्षियों की 300 प्रजातियां और रेप्टाइल्स की 30 प्रजातियां शामिल है। बता दें कि nature environment and wild life society के प्रोजेक्ट मैनेजर अभिषेक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यहाँ एक खास प्रजाति क्लाउड लेपर्ड पाई जाती है, जो कि गिने चुने राज्यों में ही पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ दुनिया में मौजूद भालू की आठ प्रजातियों में से एक स्लॉथ बियर भी पाया जाता है। वीटीआर के घने जंगलों में दुर्लभ वन्य जीवों की श्रेणी में किंग कोबरा भी पाया जाता है। इसके अलावा यहाँ लकड़बग्घे भी पाए जाते हैं। देश के कुछ ही राज्यों में पाए जाने वाले ढोल जो जंगली कुत्ते होते हैं वो भी वीटीआर में पाए जाते हैं। वहीं सब दुर्लभ जानवरों के अलावा यहाँ इंडियन गौर, गैंडे, मगरमच्छ और हाथी भी पाए जाते हैं। बता दें कि वीटीआर में वर्तमान में कुल चौवन बाघ हैं। Chandraya चार से चांद की मिट्टी लाने की तैयारी में ISRO. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO के द्वारा चंद्रमा से मिट्टी के नमूने वापस लाने के लिए अपने अगले प्रोजेक्ट Chandraya चार पर ध्यान केंद्रित करने का काम किया जा रहा है। बता दें कि इस बात की जानकारी भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान के बासठवें स्थापना दिवस समारोह के दौरान अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र के निदेशक नीलेश देसाई के द्वारा दी गई। उन्होंने कहा कि इस मिशन में लैंडिंग Chandraya तीन के समान ही होगी। बता दें कि Chandraya चार का केंद्रीय मॉड्यूल चंद्रमा की परिक्रमा करने वाले मॉड्यूल के साथ उतरने के बाद वापस आ जाएगा और पृथ्वी के वायुमंडल के पास अलग हो जाएगा। उन्होंने कहा कि हम उम्मीद कर रहे हैं कि अगले पाँच से सात साल में हम चंद्रमा की सतह से नमूना लाने के इस चुनौती को पूरा कर लेंगे। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Chandraya चार में 250 किलो का रोवर होगा, जिसकी खोज का इलाका एक किलोमीटर गुना एक किलोमीटर होगा। मालूम हो कि Chandraya चार की सफलता चंद्रमा की मिट्टी के नमूनों को पृथ्वी पर वापस लाने की क्षमता पर निर्भर करता है।
आज होगी Bihar cabinet की बैठक। लोक आस्था का महापर्व Chhath की वजह से Bihar cabinet की बैठक नहीं हो सकी थी। ऐसे में अब Bihar cabinet की बैठक 22 नवंबर को यानी कि आज सुबह साढ़े दस बजे मुख्य सचिवालय के cabinet हॉल की बैठक में बुलाई गई है। वहीं उम्मीद की जा रही है कि आज होने वाली cabinet की बैठक में चार प्रतिशत डीए पर मोहर लग सकती है, जिसके बाद डीए बयालीस फीसदी से बढ़कर छियालीस फीसदी हो जाएगा, जिससे कि पाँच लाख सरकारी सेवकों को लाभ मिलेगा और साथ ही इतने पेंशन भोगी को भी लाभ मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले सप्ताह हुई cabinet की बैठक में सरकार के द्वारा पिछड़ा, अति पिछड़ा और एससी एसटी को दिए जाने वाले आरक्षण की सीमा 50 प्रतिशत से पैंसठ प्रतिशत करने का फैसला लिया गया था। मालूम हो कि आज होने वाली cabinet की बैठक के लिए कुल cabinet विभाग की ओर से पत्र भी जारी कर दिया गया है और सभी मंत्रियों को इसकी सूचना दे दी गई है और संबंधित विभाग को तैयारी के लिए निर्देश भी दिए जा चुके हैं। एसएससी जीडी कांस्टेबल 2024 भर्ती के लिए इस दिन शुरू होगा आवेदन। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो एसएससी जीडी कांस्टेबल 2024 भर्ती के लिए आवेदन शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि कर्मचारी चयन आयोग की ओर से इसको लेकर पूर्व में दी गई जानकारी के अनुसार इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत 24 नवंबर से होगी, जो कि 28 दिसंबर तक जारी रहेगी। एसएमएस का नोटिफिकेशन भी 24 नवंबर को ही जारी किया जाएगा, जिसके बाद परीक्षा का पूरा शेड्यूल देखने को मिलेगा। बता दें कि जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं उन्हें किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा 10 यानी मैट्रिक पास होना चाहिए। इसके साथ ही अभ्यर्थियों की आयु सीमा 18 से 23 वर्ष के बीच रह सकती है। हालांकि इसको लेकर पूरी सटीक जानकारी नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ही मिल सकती है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे राजकमल चौधरी के बारे में। राजकमल चौधरी हिंदी और मैथिली के प्रसिद्ध कवि एवं कहानीकार थे। मैथिली में स्वरगंधा कविता, राजकमलक आदि कविता संग्रह, एकटा चंपाकली, एकटा विषधर तथा आदि कथा, फूल पत्थर एवं आंदोलन उनके चर्चित उपन्यास हैं। हिंदी में उनकी संपूर्ण कविताएं भी प्रकाशित हो चुकी है। वाणिज्य में स्नातक की उपाधि प्राप्त करने के बाद राजकमल ने स्वयं को रचनात्मक कार्यों में समर्पित कर दिया। उनकी रचनात्मकता कवि, उपन्यासकार, कहानी लेखक, नाटककार आदि कई रूपों में सामने आए। उनकी रचनात्मकता मुख्यतः तीन भाषाओं मैथिली, हिंदी एवं बंगाली तक सीमित रही। हालांकि उन्होंने अंग्रेजी में भी कुछ कविताएं लिखी हैं। उनकी प्रथम मैथिली कहानी अपराजिता वैदेही पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। उनकी कविताओं की खासियत यह थी कि उनमें किसी तरह की लयबद्धता अथवा किसी काव्य नियम का बंधन नहीं था। मन के अनुरूप उनके कविताओं की संरचना भी निर्बद्ध थी। मैथिली में उन्होंने करीब 100 कविताएं, तीन उपन्यास, सैंतीस कहानियां, तीन एकांकी और चार आलोचनात्मक निबंध लिखे। हिंदी में उन्होंने आठ उपन्यास, करीब 250 कविताएं, बानवे कहानियां, पचपन निबंध और तीन नाटक लिखे। Bihar में खत्म हो रहा पानी, पाँच सौ उनतालीस घन मीटर प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता घटी। प्रतिष्ठित अखबार प्रभात खबर के अनुसार Bihar में पानी की मात्रा कम हो रही है। पहले जहां वर्ष 2011 में Bihar में सतही जल की उपलब्धता एक हजार पाँच सौ।
चौरानवे घन मीटर थी, वह बारह वर्षों में पाँच सौ उनतालीस घन मीटर घटकर यानी कि अब वर्ष 2023 में एक हज़ार पचपन घन मीटर हो गई है। ऐसे में अब संभावना जताई जा रही है कि आने वाले समय में वर्ष 2050 तक यह घटकर 635 घन मीटर हो जाएगी। बता दें कि वर्ष 2050 में Bihar में जल की कुल अनुमानित आवश्यकता एक लाख पैंतालीस हजार अड़तालीस मिलियन क्यूबिक मीटर आंकी गई है, जबकि Bihar में कुल एक लाख बत्तीस हजार एक सौ पचहत्तर मिलियन क्यूबिक मीटर जल ही उपलब्ध है। मालूम हो कि चतुर्थ कृषि रोड मैप में इन आंकड़ों को रेखांकित करते हुए नहर पंप जलाशय सिंचाई योजना का निर्माण और पुनर्स्थापना कर जल प्रबंधन कर जल संकट दूर करने की योजना बनाई गई है। बता दें कि राज्य में एक सौ सात नई व एक हजार एक सौ पैंसठ निर्माणाधीन योजनाओं से जल प्रबंधन किया जाएगा। Train में दिए जाने वाले खाने को लेकर नई नीति लागू। रेलवे बोर्ड की ओर से 2017 की खानपान नीति के स्थान पर नई नीति लागू कर दी गई है, जिसके तहत अब train में यात्री को वेज के बजाय नॉनवेज भोजन परोसने पर, भोजन में बाल मिलने पर, मात्रा कम होने पर, वेंडर के बावर्दी नहीं होने पर, यात्री से अभद्र भाषा का प्रयोग करना या हाथापाई करने पर या ऐसी स्थिति में कंपनी पर चौथी बार में 2.5 लाख रुपए का जुर्माना दिया जा सकता है और साथ ही पांचवी बार गलती दोहराने पर कंपनी के खान पान का ठेका रद्द कर दिया जाएगा। बता दें कि इस नए नियम के तहत जुर्माने की राशि चार श्रेणियों में बांटी गई है, जिसमें ठंडा बासी भोजन, भोजन की खराब प्रस्तुतिकरण और देरी होने पर पहली बार में पाँच हजार और पांचवी बार में पच्चीस हजार रुपए जुर्माना कंपनी को देने होंगे, जबकि शेष श्रेणियों में चार बार में भारी जुर्माना और पांचवी बार में ठेका रद्द करने का प्रावधान है। इसके अलावा भोजन में छिपकली चूहा मिलना या खाने के बाद अस्पताल में यात्री के भर्ती होने पर पहली बार में पाँच लाख रुपए जुर्माना और दूसरी बार में ठेका रद्द कर दिया जाएगा। बता दें कि नई नीति के तहत वेंडर की वर्दी पर नेम प्लेट होगी, वर्दी स्माइली इमोजी होगा, नो टिप प्लीज लिखा होगा, ट्रे पर कंपनी का नाम, मोबाइल नंबर होगा, भोजन के पैकेट पर क्यूआर कोड और रेट लिखा होगा। इसके अलावा भी नई खान पान नीति के तहत कई बदलाव किए गए हैं। प्रदेश के विद्यालयों में प्रधानाध्यापकों के इतने पदों पर होगी नियुक्ति, जाने इसकी योग्यता। अगले सप्ताह से प्रदेश के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। यह नियुक्ति 6060 पदों पर की जाएगी। प्रधानाध्यापक पद के लिए सरकारी और निजी विद्यालयों के इच्छुक योग्य अभ्यर्थियों के पास Bihar सरकार के पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था के तहत माध्यमिक शिक्षा के पद पर न्यूनतम आठ साल की नियमित सेवा का अनुभव होना जरूरी है। वहीं प्रदेश के विद्यालयों में उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर न्यूनतम सेवा अनुभव चार साल होना अनिवार्य रखा गया है। साथ ही उम्मीदवार यदि निजी विद्यालय के शिक्षक है तो निजी माध्यमिक विद्यालय में शिक्षण कार्य का बारह साल का अनुभव और निजी उच्च माध्यमिक विद्यालय में शिक्षण कार्य का दस साल का अनुभव होना चाहिए।
सब्जियों की खेती करने के लिए आवेदन कर सरकार से पाएं अनुदान। Bihar सरकार की ओर से किसानों के लिए कई तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं। इसी के तहत एक योजना सरकार की ओर से सब्जी विकास योजना भी चलाई जा रही, जिसके तहत सरकार की ओर से भंडार निर्माण, आलू, प्याज और साग सब्जी बीज के लिए पचहत्तर प्रतिशत तक का अनुदान दिया जाता है। ऐसे में अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आप horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना के अंतर्गत उच्च मूल्य के सब्जी का बिचड़े, हाइब्रिड सब्जी का बीज, प्याज का बीज, आलू का बीज इकाई लागत का पचहत्तर प्रतिशत सहायता अनुदान पर दिया जाएगा। प्याज का N H R D F तीन एवं चार तथा आलू से चिप्स बनाने वाली प्रभेद कुफरी चिप्स सोना को बीज उपलब्ध कराया जाएगा। योजना अंतर्गत इकाई लागत का पचहत्तर प्रतिशत सहायता अनुदान पर प्याज भंडारण संरचना के निर्माण कराए जाने का प्रावधान किया गया है। योजना अंतर्गत सब्जी में किसी एक उपअवयव में ही निर्धारित सीमा के तहत लाभ ले सकते हैं। सब्जी का बिचड़ा प्रत्येक कृषक को न्यूनतम एक हजार एवं अधिकतम दस हजार तक सहायता अनुदान पर दिया जाएगा। सब्जी का बीज वाले कृषकों का न्यूनतम शून्य दशमलव दो पाँच एकड़ एवं अधिकतम दो दशमलव पाँच एकड़ तक का बीज सहायता अनुदान पर दिया जाएगा। सब्जी का बिचड़ा की उपलब्धता सेंटर ऑफ एक्सीलेंस चरी nalanda से तथा सब्जी का बीज की उपलब्धता Bihar राज्य बीज निगम patna के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। इस योजना का लाभ रैयत कृषक जमीन के कागजात के आधार तथा गैर रैयत कृषक इकरारनामा के आधार पर ले सकते हैं। बता दें कि इस योजना का लाभ लेने के लिए कुछ दस्तावेजों का किसानों के पास होना अनिवार्य है, जिनमें आवेदन करने वाले किसान के Aadhaar card, PAN card, ration card, निवास का पता, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर जो आधार से लिंक हो, कोल्ड स्टोरेज के लिए उपयोग होने वाली जमीन का विवरण और जमाबंदी की नकल शामिल है। patna में सड़क पर उतरे प्लस टू अतिथि शिक्षक। Bihar की राजधानी patna में राजद कार्यालय के बाहर बीते दिन राज्य के विभिन्न जिलों से आए सैकड़ों की संख्या में प्लस टू अतिथि शिक्षकों के द्वारा सरकार के खिलाफ Bihar सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई। बता दें कि इस दौरान शिक्षकों के द्वारा साफ साफ कहा गया कि अब हम लोगों की उम्र सीमा खत्म हो गई है, हम लोगों ने छह साल तक Bihar सरकार में सेवा दी है, इसके बावजूद भी उन्हें हटाया जा रहा है, यह हमारे साथ अन्याय हो रहा है। बता दें कि इस बारे में Bihar राज्य अतिथि शिक्षक संघ के अध्यक्ष नरेंद्र कुमार यादव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि जब प्लस टू स्कूलों में एक भी विज्ञान और अंग्रेजी के शिक्षक नहीं थे, उस वक्त से जीवन सेवा के लिए दे रहा हूं। अब जब बीपीएससी शिक्षक आए तो हम लोगों को बर्खास्त किया जा रहा है। एक और रोजगार के नाम पर बंगाल और राज्य के शिक्षकों को नौकरी दी जा रही है और Bihar के युवकों के साथ गलत व्यवहार हो रहा है। उन्होंने कहा कि हमारी नौकरी नहीं छीनी जानी चाहिए, पूरे साठ साल तक पद पर रहने देना चाहिए। प्रदेश में ठंड ने पकड़ी रफ्तार। Bihar के मौसम में तेजी से बदलाव देखने को मिल रहा। पहले के मुकाबले अब ठंड और कोहरा अधिक देखने को मिल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार द्वारा बताया गया कि Bihar में अगले चार से पाँच दिनों में मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। तापमान में गिरावट होने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम भागों के जिलों के कुछ स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना है। राज्य के अधिकांश हिस्सों में धुंध छाए रहने का पूर्वानुमान भी बताया गया है। बीते दिनों के मुकाबले तापमान में आज कुछ खास तापमान में गिरावट देखने को नहीं मिली। प्रदेश के किसी भी हिस्से में मौसम को लेकर विभाग द्वारा किसी प्रकार की चेतावनी नहीं दी गई है। Paan Vikas Yojana का लाभ लेने के लिए यहां करें आवेदन। Paan Vikas Yojana 2023-24 अंतर्गत मगही और देसी पान का क्षेत्र विस्तार हेतु ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में वो लोग जो इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं वह विभागीय site horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर उपलब्ध Paan Vikas Yojana के आवेदन करें लिंक पर जाएं और एवं जरूरी विवरणियों की प्रविष्टि करते हुए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना के तहत न्यूनतम 100 वर्ग मीटर और अधिकतम 300 वर्ग मीटर में मगही पान की खेती की लागत सत्तर हजार पाँच सौ रुपये आंकी गई है। इस पर 50 प्रतिशत सब्सिडी यानी पैंतीस हजार दो सौ पचास रुपये अनुदान मिलेगा, यानी कि किसानों को अपनी जेब से सिर्फ पैंतीस हजार दो सौ पचास रुपये खर्च करने होंगे। इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश में पान का उत्पादन बढ़ाने के लिए किसानों को प्रोत्साहित करना है। बता दें कि इस योजना का लक्ष्य जिला औरंगाबाद, गया, nalanda, nawada, sheikhpura और vaishali है। इस योजना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए संबंधित जिला के सहायक निदेशक उद्यान से संपर्क किया जा सकता है। मालूम हो कि इस योजना का लाभ एफपीसी के सदस्य एवं व्यक्तिगत कृषक दोनों ले सकते हैं। भीम संसद के लिए अशोक चौधरी का आह्वान। 26 नवंबर 2023 को Bihar की राजधानी patna के वेटनरी मैदान में आयोजित होने वाले भीम संसद कार्यक्रम की सफलता को लेकर बीते दिन भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा अपने सरकारी आवास में प्रदेश के विभिन्न जिलों से आए प्रतिनिधियों के साथ आयोग के सदस्य राम नरेश राम की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित की गई। बता दें कि इस बैठक में सभी लोगों के द्वारा एकजुटता के साथ कार्यक्रम में एक लाख लोगों के साथ शामिल होकर कार्यक्रम को सफल बनाने का शपथ लिया गया। वहीं इस दौरान अशोक चौधरी के द्वारा बैठक को संबोधित करते हुए कहा गया कि आज सांप्रदायिक शक्तियां देश को अस्थिर करने में लगी है तथा बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का संविधान खतरे में है। उन्होंने कहा कि हम सबके माननीय नेता नीतीश कुमार के द्वारा दलितों के उत्थान के लिए बहुत काम किया गया है, इसलिए आज जरूरत है कि हम सभी मुख्यमंत्री के नेतृत्व को और ताकत दें। उन्होंने कहा कि हम patna पहुंचकर माननीय नेता के हाथों को मजबूती देने के साथ आरक्षण और संविधान विरोधी ताकतों को मुंहतोड़ जवाब देने का काम करेंगे। जहरीली शराब से हुई 10 लोगों की मौत पर प्रशांत किशोर का सीएम पर तंज। sitamarhi और गोपालगंज में जहरीली शराब पीने से 10 लोगों की मौत की घटना ने एक बार फिर से Bihar में जारी शराबबंदी की पोल खोल दी है। इस पर जनसुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने कहा कि इस आदमी को इस बात का अहंकार हो गया है कि हम यहां से हट ही नहीं सकते। चुनकर आप गए हैं, जनता ने मुख्यमंत्री आपको बनाया है, लेकिन इतने लोगों की मृत्यु हो गई, परिवार उजड़ गए और आप कहते हैं जिलाधिकारी को निर्देश दिया है। बीते दिनों छपरा में जहरीली शराब पीने से सत्तर लोगों की दुखद मृत्यु हो गई थी और ये आदमी पॉकेट में हाथ डालकर कहता था कि जो पिएगा वो मरेगा। ऐसे आदमी को Bihar के लोग अगर वोट देते हैं तो गलती नीतीश कुमार की नहीं है, Bihar की जनता की है। उन्होंने कहा कि आपके बच्चे का जो निवाला छीन लिया, आपके बच्चों की जिसने पढ़ाई की व्यवस्था भंग करके अनपढ़ बना दिया, आपके बच्चों को जिसने मजदूर बना दिया, उस आदमी को आप जाकर वोट देते हैं तो आपसे बड़ा गुनाहगार कौन है? जनता सबसे बड़ी गुनाहगार है। नेता तो अपनी कुर्सी के लिए वोट मांग रहा है, जनता की क्या मजबूरी है?
इसमें सबसे बड़ी दुखद बात यह है कि Bihar धरती पर मात्र ऐसा राज्य है जहां 10 लोगों की जहरीली शराब पीने से मौत हो जाए और राज्य का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इतना अहंकारी है कि देखने तक नहीं गया। ये अहंकार क्यों है? विश्व कप 2023 ने तोड़े पिछले सारे रिकॉर्ड्स। आईसीसी विश्व कप 2023 का आयोजन भारत की मेजबानी में सफल रहा। इस बार विश्व कप 2023 में पिछले कई सारे रिकॉर्ड्स तोड़े गए हैं। इस टूर्नामेंट में टीवी लाइव स्ट्रीमिंग के ग्लोबल रिकॉर्ड से लेकर दर्शकों को लेकर भी विश्व रिकॉर्ड बना। बता, बता दें कि इस मैच का फाइनल मुकाबला करीब एक लाख दर्शकों की मौजूदगी के बीच खेला गया। वहीं इस टूर्नामेंट का सभी मुकाबला कुल बारह लाख पचास हजार तीन सौ सात दर्शकों के द्वारा स्टेडियम में पहुंचकर देखा गया, जो पिछले सभी विश्व कप के रिकॉर्ड्स को चकनाचूर कर चुके हैं। मालूम हो कि इससे पहले विश्व कप 2015 आईसीसी का सबसे सफल टूर्नामेंट रहा, जिसमें करीब एक मिलियन दर्शकों के द्वारा स्टेडियम में पहुंचकर विश्व कप की शोभा बढ़ाई गई थी। बता दें कि विश्व कप 2023 अब तक का सबसे अधिक सफल आईसीसी आयोजन बन गया है। बता दें कि विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया था, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने छह विकेट से जीत हासिल कर विश्व कप 2023 का खिताब अपने नाम किया। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु करने के प्रस्ताव को उन्नीस सौ अड़सठ में लोकसभा से स्वीकृति मिली। भारत और पाकिस्तान ने उन्नीस सौ इकहत्तर में एक दूसरे की हवाई सीमाओं का उल्लंघन किया और दोनों देशों के बीच हवाई संघर्ष शुरू हुआ। भारत की डायना हेडन उन्नीस सौ संतानवे में विश्व सुंदरी बनी। हिंदी के प्रख्यात कवि कुंवर नारायण को वर्ष 2005 के ज्ञानपीठ पुरस्कार हेतु चुना गया। अंग्रेजों के खिलाफ आजादी की जंग छेड़ने वाली रानी लक्ष्मीबाई की सेना की मुख्य सदस्य झलकारी बाई का जन्म अठारह सौ तीस में हुआ था। भारत की प्रथम महिला चिकित्सक रुक्मा बाई का जन्म अठारह सौ चौसठ में हुआ था। भारत के प्रसिद्ध उद्योगपतियों में से एक वालचंद हीराचंद का जन्म अठारह सौ बिरासी में हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी शहीद लक्ष्मण नायक का जन्म अठारह सौ निन्यानवे में हुआ। वरिष्ठ भारतीय स्वतंत्रता सेनानी शांति घोष का जन्म उन्नीस सौ सोलह में हुआ। समाजवादी पार्टी के मुखिया और उत्तर प्रदेश के दिवंगत नेता पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव का जन्म उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। नौकायान में भारत के प्रसिद्ध खिलाड़ियों में गिने जाने वाले पुष्पेंद्र कुमार गर्ग का जन्म उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ तथा कट्टर सिख नेता तारा सिंह का निधन उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। मध्य प्रदेश के पूर्व राज्यपाल और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री राम नरेश यादव का निधन 2016 में हुआ। हिंदी और भोजपुरी भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार विवेकी राय का निधन 2016 में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक वायरल व्हाट्सएप मैसेज में दावा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत सरकार बेरोजगार युवाओं को हर महीने छह हजार रुपए का भत्ता दे रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह मैसेज फर्जी है, भारत सरकार ऐसी कोई योजना नहीं चला रही, कृपया ऐसे मैसेज फॉरवर्ड न करें।
इंस्टाग्राम पर अब इतने घंटे के लिए सेट कर पाएंगे स्टोरी। मेटा अपने सोशल मीडिया ऐप्स पर कई नए फीचर्स जोड़ रहा है ताकि यूजर्स एक्सपीरियंस को बेहतर बनाया जा सके। इसी बीच कंपनी एक नए फीचर पर काम कर रही है जो जल्द इंस्टाग्राम यूजर्स को मिलेगा। इस बात की जानकारी रिवर्स इंजीनियर एलेसेंड्रो पुलजी ने शेयर की है। उन्होंने ट्विटर पर एक पोस्ट पर बताया कि कंपनी एम वाई वीक नाम के एक फीचर पर काम कर रही है जो आने वाले समय में सभी के लिए रोल आउट हो सकता है। माई वीक फीचर के तहत यूजर्स अपनी स्टोरी को 24 घंटे से ज़्यादा देर के लिए सेट कर पाएंगे। फिलहाल इंस्टाग्राम यूजर्स केवल 24 घंटे की स्टोरी को शेयर कर सकते हैं, लेकिन नए फीचर के आने के बाद यूजर्स स्टोरी को सात दिनों तक प्रोफाइल पर शेयर कर पाएंगे। इसके अलावा यूजर्स चाहें तो किसी स्टोरी को बीच में डिलीट या नई स्टोरी भी ऐड कर सकते हैं। बता दें कि फिलहाल ये फीचर टेस्टिंग फेज में है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। 25 नवंबर को patna आएंगे जेपी नड्डा, इन बातों पर होगी विशेष नजर। 25 नवंबर को भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा Bihar आ रहे हैं, जहां वो Bihar की राजधानी patna में स्थित बापू सभागार में तांती महासम्मेलन में शामिल होंगे। बता दें कि भाजपा अपने कार्यकर्ताओं व समर्थकों में जोश भरने के लिए कई जतन कर रही है। इसी को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष लगातार Bihar का दौरा कर रहे। मालूम हो कि भाजपा पिछले ग्यारह महीने में राज्य के सभी नौ प्रमंडलों में जनसभा कर चुकी है। ऐसे में अब संसदीय क्षेत्रों के आधार पर रैली कराने की तैयारी चल रही है। दरअसल लोकसभा व विधानसभा में महिला आरक्षण का दाव चल भाजपा ने बढ़त लेने का प्रयास किया था, लेकिन Bihar में आरक्षण की सीमा में वृद्धि कर महागठबंधन ने चुनावी गणित को रोचक व प्रतिस्पर्धात्मक बना दिया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को पूरे विश्व में सड़क यातायात पीड़ितों के लिए विश्व स्मरण दिवस मनाया गया? ऑप्शन ए 16 नवंबर 2023, ऑप्शन बी 17 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 19 नवंबर 2023, ऑप्शन डी 20 नवंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 20 नवंबर 2023। अगला सवाल, हाल ही में किसने बैंकों और एनबीएफसीएस के लिए असुरक्षित पर्सनल लोन के मानदंडों को सख्त किया है? Option A State Bank of India, option B Bank of India, option C RBI, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आरबीआई। अगला सवाल, Bihar में आर्थिक सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार कृषि योग्य भूमि सबसे ज्यादा कहां पर है? Option A Gaya, option B Jamui, option C पश्चिमी चंपारण, ऑप्शन डी भागलपुर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गया।
अगला सवाल, Bihar में सेंट्रल फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? Option A Gaya, option B muzaffarpur, option C Hajipur, option D Patna.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी patna. अगला सवाल, Bihar के किस जिले में फिजिकल मॉडलिंग सेंटर बनाया जा रहा है? Option A Patna, option B supaul, option C madhubani, option D Bhagalpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी supaul.
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, रोजी खानम, गोनर शर्मा, मोहम्मद शकीर हुसैन, अतीक खान, नौशद अंसारी, अफरोज मंसूरी, सुदीप मंडल, चंद्रदीप, नन्नू गोलू कुमार, ऋषिकेश शाह, धीरज कुमार, राजीव कुमार, विवेक मिश्रा, रवि शंकर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar में 75% आरक्षण की मंजूरी मिलने पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।